नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत किसी भी परीक्षा के उत्तर पुस्तिका की प्रमाणित छाया प्रति ले सकते हैं, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। कोई भी छात्र या उनके अभिभावक या संबंधी उनके उत्तर पुस्तिका की छायाप्रति की मांग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत संबंधित विभाग या संबंधित कार्यालय से आसानी से ले सकते हैं। इसकी जानकारी हम सभी को अवश्य रखनी चाहिए। चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो लाल कलर का सब्सक्राइबर का बटन दबाकर अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे तथा इसे इतना शेयर करेंगे कि हर नौजवान, हर विद्यार्थी, हर नागरिक को इसकी जानकारी आसानी से हो सके। तो चलिए हम लोग इस महत्वपूर्ण वीडियो को बिना स्किप किए हुए अवश्य देखेंगे। मैं आप लोगों को सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत कुछ मुख्य बिंदुओं पर आप लोगों को बता रहा हूँ, इसे अवश्य जानेंगे। सत्यमेव जयते। सूचना का अधिकार अधिनियम 2005, राइट टू इंफॉर्मेशन। पहला, rti के तहत परीक्षार्थी अपने उत्तर पुस्तिका की प्रमाणित छाया प्रति भी ले सकते हैं। दूसरा, किसी भी परीक्षार्थी को अपने उत्तर पुस्तिका की प्रमाणित छाया प्रति लेने का मौलिक अधिकार प्राप्त है। तीसरा, किसी भी परीक्षार्थी को अपने प्राप्त अंक पर कोई संदेह हो तो वो अपने उत्तर पुस्तिका की प्रमाणित छाया प्रति सूचना का अधिकार अधिनियम के तहत प्रपत्र को लगाकर अवश्य ले सकते हैं। चौथा, rti के तहत किसी भी परीक्षा की उपस्थिति संचिका की भी प्रति ली जा सकती है। पांचवा, रेलवे हो, एसएससी हो, ग्रुप डी हो, बैंक हो, bpsc हो, कोई भी परीक्षा हो इत्यादि सभी परीक्षाओं के उत्तर पुस्तिका की प्रमाणित छायाप्रति भी ले सकते हैं। छठा, मैट्रिक, इंटर, बीए, बीएससी, एमए, एमएससी के उत्तर पुस्तिका की भी प्रमाणित छायाप्रति rti से ले सकते हैं। सातवां, भ्रष्टाचार के कारण रिजल्ट में गड़बड़ी का उजागर rti लगाकर अवश्य करें, जिससे भ्रष्टाचार में भी कमी आवे और रिजल्ट भी सही ढंग से प्रकाशित हो सके, ससमय प्रकाशित हो सके। इसलिए आज मैं अपने विद्यार्थियों से, अपने छात्र से, अपने छात्राओं से निवेदन पूर्वक कहना चाहता हूँ कि आप लोग भी rti का ज्ञान रखें और अपने अपने संबंधित कार्यालय विभाग में rti अवश्य लगाएं। आठवां, मैं अपने देश के छात्र एवं छात्राओं से निवेदन पूर्वक कहना चाहता हूं कि अपने उत्तर पुस्तिका की जानकारी rti लगाकर अवश्य लें, क्योंकि हमारे देश में कुछ भी संभव है। यहाँ उपस्थित छात्र अनुपस्थित, अनुपस्थित छात्र उपस्थित, सफल छात्र असफल, वो असफल छात्र सफल भी हो जाते हैं। यह आप लोगों ने अखबार या समाचार से सुने ही होंगे कि यहाँ कुछ भी संभव हो सकता है। नौवां, rti लगाकर किसी भी सरकारी कार्यालय से जानकारी ले सकते हैं, यह हमारा मौलिक अधिकार है। इस तरह हम लोग किसी भी कार्यालय से, किसी भी सरकारी ऑफिस से, किसी भी विभाग से सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत प्रपत्र को लगाकर rti लगाएंगे और उससे संबंधित जानकारी आसानी से ले सकते हैं। खासकर हमारे बिहार में तो बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचार बढ़ता जा रहा है। यहाँ हर कार्यालय, हर विभाग में भ्रष्टाचार लगभग होता है किसी न किसी रूप में। इसलिए मैं भ्रष्टाचार के खिलाफ AGAINST CORRUPTION 99 channel बनाया हूँ और मैं खुद भ्रष्टाचार से पीड़ित हूँ, जिसके कारण मैंने भ्रष्टाचार के खिलाफ इस चैनल को बनाकर आप लोगों को भी जानकारी दे रहा हूँ। आशा है आप लोग अवश्य इस चैनल को सपोर्ट करेंगे तथा इसे सब्सक्राइब कर अधिक से अधिक जुड़ेंगे तथा इस उपयोगी वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर अन्य को भी जानकारी देंगे, जिससे हो रहे भ्रष्टाचार में कमी आए, हमारे छात्र का रिजल्ट ससमय हो और सही ढंग से हो। यदि किसी भी रिजल्ट में कोई गड़बड़ी होती है तो हम सामूहिक रूप से एकजुट इसके खिलाफ होकर rti लगाएं और उसमें भ्रष्टाचार का उजागर कर दोषी पर कार्रवाई करवा सकें, जिसमें हमारा भी एक योगदान आप लोगों के साथ अवश्य रहेगा। इसलिए आप लोग इस चैनल से अवश्य जुड़ें तथा इसे अधिक से अधिक शेयर अवश्य करें। जय हिंद।